नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, भुना हुआ मक्का होता है पावर बैंक जैसा। इसके गुण जानकर आप इसे जरूर खाएंगे हर रोज। मक्का मोटे अनाजों में सबसे उत्तम माना जाता है। सभी लोग बड़े चाव से इसे भून कर खाते हैं। स्नैक्स उद्योगों में व्यापक पैमाने पर इस मोटे अनाज का प्रयोग होता है। आमतौर पर इसे देशी अनाज भुट्टा भी कहा जाता है। यह मुख्यतः देहात क्षेत्र में उपजाया जाता है, जहां इसके लिए अनुकूल वातावरण मौजूद होता है। आइए बात करते हैं मक्का के उन अद्भुत पौष्टिक गुणों की, जिस वजह से इसे पावर बैंक भी कहा जा सकता है। विटामिन ए का प्रचुर स्रोत एक पारंपरिक मक्के में पर्याप्त मात्रा में कैरोटिनॉइड पाया जाता है, जो कि विटामिन ए का अच्छा स्रोत होता है। यह विटामिन ए आंखों की रोशनी के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। यह हमें आंखों के रोगों से भी बचाता है, कुपोषण दूर करता है ये। जी हाँ, हम जब मक्के को पका कर खाते हैं तो उसके पौष्टिक गुण और भी बढ़ जाते हैं। इस हेल्दी फूड को कॉर्न भी कहते हैं। यह गिरते हुए वजन को संतुलित करता है और शरीर को मजबूत बनाने में मदद करता है। इस वजह से यह कुपोषण से लड़ने में काफ़ी असरदार होता है। साथ ही यह भूख को भी संतुष्ट करता है। खून बनाने और बढ़ाने में बेहद फायदेमंद होता है मक्का। मक्के या भुट्टे में पर्याप्त मात्रा में फॉलिक एसिड मौजूद होता है। यह फॉलिक एसिड शरीर में रक्त निर्माण में सहायक होता है। विशेष रूप से यह गर्भवती महिलाओं के लिए भी काफ़ी लाभकारी होता है। यह उनके शरीर में पल रहे बच्चे को भी पर्याप्त पोषण देता है। रोग से लड़ने की क्षमता भुना हुआ मक्का और भी अधिक स्वादिष्ट लगता है और सबसे अच्छी बात यह है कि यह स्वाद के साथ साथ हमें कई तरह के रोगों से लड़ने की क्षमता भी देता है। कहने का तात्पर्य यह है कि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ा देता है। दांतों के लिए भुना हुआ भुट्टा चबाने में थोड़ा चिमड़ होता है। इसके लिए हमारे दांतों को थोड़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। ऐसा करना दांतों की कसरत करने से कम नहीं होता है, इसलिए दांत मजबूत बनते हैं इस तरह से अगर आप इसका सेवन करते हैं तो। उम्मीद है कि यह सब जानने के बाद अब आप और भी मज़े से भुट्टे को खाएंगे। मक्के या भुट्टे के बारे में ऐसे अद्भुत तथ्य जानकर अगर आपको अच्छा लगा होगा तो हमारे इस वॉइस ओवर को लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इसका लाभ मिल पाए। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।